कभी आपने देखा होगा कि आप जब अपने बच्चे को सुलाना चाहते हैं तो काफी कोशिश के बाद भी बच्चा नहीं सोता है, जबकि हमें खुद नींद आ जाती है। तो मेरे साथ ऐसा कई बार होता था। मेरा बच्चा क्या करता था, बाथरूम में सीधा चला जाता था और पानी से खेलना स्टार्ट कर देता था। फिर मेरी जब नींद खुलती थी थोड़ी पंद्रह बीस मिनट बाद, फिर मैं देखती थी वो पानी से खेला है। फिर मैंने उसमें लॉक डालना स्टार्ट कर दिया। मेरे साथ बहुत बार ऐसा मैं देख चुकी थी, कहीं कुछ फैला के बैठा होगा, कहीं कहीं कॉर्नर में कुछ फैला के बैठा होगा, मतलब कुछ ना कुछ उसने तमाशा अपना आगे पीछे कर रखा होगा। ऐसा मेरे साथ बहुत बार होता था, आपके साथ भी जरूर होता होगा।
सबसे पहले
पहले हम जानेंगे कि बच्चों में अनिद्रा का मतलब क्या है। क्या होता है कि जब हम बच्चे को सुलाना चाहते हैं, चाहे वो रात हो या दिन हो, बच्चा नहीं सोता है या देर से सोता है, काफी देर तक जागता रहता है, जब हम लोगों को नींद आ जाती है और बच्चा जागता रहता है, लेट सोता है या रात भर सोता ही नहीं है, या फिर क्या है कि रात में थोड़ा सो गया, सुबह जल्दी उठ गया, जितना उसका टाइम सोने का होना चाहिए, जैसे सत्रह अठारह घंटे बच्चे को सोना चाहिए और उतना वो नहीं सो रहा है, और दस बारह घंटे के बाद ही तुरंत उठ जा रहा है, तो इसको बोलते हैं अनिद्रा। ज्यादातर बच्चे पंद्रह बीस मिनट में वैसे सो जाते हैं, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो काफी कोशिश के बाद भी नहीं सोते हैं, जबकि हमें नींद आ जाती है लेकिन बच्चा हमारा नहीं सो रहा है, तो इसको हम अनिद्रा में लेते हैं। जितना बच्चे का टाइम होना चाहिए सोने का वो उसमें वो नहीं सो रहा है और ज्यादा टाइम वो जागने में निकाल रहा है, तो इसको अनिद्रा बोलते हैं। इससे क्या है कि बच्चों को कई सारी प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती हैं अनिद्रा की वजह से। बच्चे चिड़चिड़े होते हैं या रोते रहते हैं, या फिर बच्चे 10 मिनट नींद, जैसे आपने सुलाया तो 10 मिनट तो सो गए, फिर फिर उठ गए, तो इसको भी अनिद्रा ही बोलेंगे। बच्चे को जब जैसे सुला दिया और बच्चा लगातार एक डेढ़ घंटा सो रहा है तब ठीक है, लेकिन 10 मिनट सो के फिर उठ गया, फिर थोड़ी देर बाद फिर आंख झपकने लग गई उसकी, फिर आधे घंटे बाद फिर से 10 मिनट के लिए सो गया, तो इसको अनिद्रा बोलते हैं।
तो ये
ये समस्या केवल बच्चों में ही नहीं, हम बड़ों में भी होती है, बुजुर्गों में भी होती है। तो अनिद्रा की प्रॉब्लम कोई बहुत कॉमन प्रॉब्लम नहीं है। ज्यादातर जो न्यूबॉर्न बेबी होते हैं ज्यादातर टाइम वो सोते रहते हैं, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो बहुत ही कम सोते हैं। मेरा बच्चा उनमें से था जो बहुत ही कम सोता था, दिन में तो बिल्कुल ही नहीं सोता था, जबकि बहुत छोटा था, तीन महीने का, ढाई महीने का, दिन में बिल्कुल नहीं सोता था। जैसे दस मिनट सो गया, फिर उसकी आंख खुल गई और गोदी में ले लेके घूमना, गोद में बिठा ले रहना, और जैसे ही बेड पे लेटाया तुरंत उठ गया। ऐसी मैंने कई प्रॉब्लम ऐसी फेस की थी उस टाइम पे। तो हो सकता है आपके बच्चे को भी ये सारी प्रॉब्लम हो।
अब
बात करेंगे कि शिशुओं में नींद ना आने की क्या-क्या कारण होती है। अगर आपको कारण पता होंगे तो आप इनका समाधान आसानी से कर सकती हैं। सबसे पहला जो रीजन है वो है भूख। अगर बच्चे का पेट ठीक से नहीं भरा होगा या फिर वो भूखा होगा तो उसे रात या दिन में कभी भी जब आप सुलाते हैं तो उसे नींद आने में परेशानी होती है, या फिर वो बोल नहीं पाता इसलिए वो बता नहीं पा रहा है, तो उसे भूख की वजह से भी नींद नहीं आ रही है, या फिर वो नहीं सो रहा है या चिड़चिड़ा रहा है, ये सारे रीजन हो जाते हैं। तो अगर आपको लगता है कि आपके बच्चे ने डेढ़ दो घंटे या ढाई घंटे से कुछ भी नहीं खाया है या कुछ भी नहीं पिया है, तो आप उसका पेट भरिए, पहले उसको कुछ खिलाइए, दूध पिलाइए, पानी पिलाइए, जो भी आप खिलाना चाहते हैं या पिलाना चाहते हैं उसको खिला पिला के ही सुलाइए ताकि उसको जल्दी से नींद आ जाए। तो 10-15 मिनट में आपका बच्चा आराम से सो जाएगा और फिर दोबारा से नहीं उठेगा। सेकंड जो रीजन है वो है डर। कभी कभार क्या होता है कि बच्चे अकेले सोने से डरते हैं या फिर उनको अंधेरा लगता है इसलिए डरते हैं और वो थोड़े सा सोते हैं और घबरा घबरा के भी उठ जाते हैं। ये भी एक कारण हो सकता है बच्चे का बार बार उठना या फिर बच्चे का ठीक से ना सोना। उन्हें लगता है कि वो अकेले सो रहे हैं। इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, जब अपने शिशु को सुलाएं तो उसके आसपास पिलो रख दीजिए ताकि उसको लगे कि कोई लेटा हुआ है। अगर आप उसके साथ नहीं लेट पा रहे हैं, वैसे आप उसके साथ ही लेटिए ताकि उसको डर ना लगे। जब जैसे ही उसकी आंख खुलती है वो अपने आसपास किसी को नहीं देखता है तो वो अचानक से घबरा जाता है और वो तेज तेज रोने लगता है या डर जाता है। तो ऐसा मैंने अपने साथ भी देखा था। तो आप उसके पास प्लो रखिए और उसके पैरों तक चादर डालिए या कुछ भी दुपट्टा डालिए ताकि उसको अकेला सा ना लगे। जब बच्चे को जैसे हम कुछ भी उड़ाते नहीं है तब भी वो बच्चे डर जाते हैं और जैसे उनके ऊपर चादर डाला होता है तो उन्हें एक फील लगता है कि जैसे कोई मेरे पास है। तो ये आप ट्रिक अपना सकते हैं। रूम में अगर ज्यादा अंधेरा होता है या घुटन सी होती है, सफोकेशन सा लगता है उसको, या फ्रेश हवा नहीं आ रही है, तब भी बच्चे को नींद आने में प्रॉब्लम होती है। थर्ड जो रीजन है वो है बुरे सपने। नन्हे से जो शिशु होते हैं वो जब सोते हैं तो कभी सोते सोते हंसने लगते हैं, कभी रोने लगते हैं, कभी वो ऐसा मुंह बना लेते हैं, बहुत ही क्यूट लगता है वो मुंह, लेकिन क्या होता है कि वो डर जाते हैं। तो बहुत ही छोटे बच्चे जो होते हैं वो ऐसा करते हैं और इससे उनकी नींद खुल जाती है। और जो थोड़े से बड़े बच्चे होते हैं वो क्या करते हैं, वो बुरे सपने उनको आने स्टार्ट हो जाते हैं। जैसे दो साल के बाद जब वो बुरे सपने देखना भी स्टार्ट कर देते हैं, जैसे अच्छे सपने आते हैं बुरे सपने भी आने लगते हैं, तब भी वो डरने स्टार्ट हो जाते हैं और इस वजह से भी उनकी नींद खुल जाती है।
अगला जो
रीजन है वो है दर्द। बच्चे को अगर कोई शारीरिक परेशानी है, जैसे कोई चोट लग गई है या दर्द है या फिर कोई भी शारीरिक परेशानी बच्चे को हो सकती है, जिसके वजह से भी बच्चे थोड़ा उनको नींद आने में परेशानी होती है या वो चिड़चिड़े हो जाते हैं, इससे भी उनकी नींद खराब होती है। अगर बच्चे को जैसे दांत निकल रही हैं या फिर उसको फीवर है या कोल्ड है, उसको सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है, तब भी बच्चों की नींद खराब हो जाती है।
अगला
जो रीजन है वो है कि अगर बच्चे को जैसे ठंड लग रही है तब भी बच्चे को नींद आने में परेशानी होती है, अगर बच्चे को गर्मी लग रही है तब भी बच्चे को नींद आने में परेशानी होती है। अगर कमरे की लाइट ऑन है या फिर बहुत ज्यादा लाइट आ रही है, जैसे सनलाइट या जैसे कर्टेन आपने डाला हुआ है तो उससे बहुत ज्यादा लाइट आ रही है, तब भी बच्चे को नींद आने में परेशानी होती है। अगर बच्चे ने जैसे नैपी गीला कर लिया हो या फिर बच्चे को उस टाइम पे नैपी गीला नहीं हुआ है लेकिन बच्चे को सुसु आ रही है, तब भी बच्चे को नींद आने में परेशानी होती है और वो बता नहीं पाते हैं और थोड़ी देर बाद फिर वो वहीं पे कर लेते हैं। शिशु के लिए सोना क्यों जरूरी है? क्या होता है कि जब बच्चे टाइम से सोते हैं या फिर जितना उनका जो एज है उस हिसाब से बच्चे अगर सही सो रहे हैं तो उससे उनका जो शारीरिक विकास है, जो मानसिक विकास है वो अच्छा होता है, बच्चे स्वस्थ रहते हैं, बच्चे एक्टिव रहते हैं और उनकी हेल्थ काफी ज्यादा अच्छी रहती है। उनकी लंबाई पे भी इसका प्रभाव पड़ता है, उनके जो हार्मोन है, जो उनकी मेमोरी है, इस पे भी इसका प्रभाव पड़ता है सोने का। अगली वीडियो में हम बात करेंगे कि बच्चे को सुलाने के क्या-क्या तरीके हैं, कौन-कौन से तरीके आप अपना सकते हैं। सेकंड, बच्चे को गोद में जो सुलाने की जो आदत है उसको हम कैसे छुड़ाएं। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए पेरेंटिंग वीडियोस के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।